हेलो ऑल, आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे five important takeaways from RBI grade B 2022 phase 1 exam, और उसमें भी एक पर्टिकुलर जो सेक्शन है Quant का हम लोग यहाँ पे जिक्र करेंगे। तो डिफरेंट फाइव इंपॉर्टेंट टेकअवेज क्या रही, बारी बारी से डिस्कस करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले एक नज़र दौड़ाते हैं कट ऑफ एनालिसिस पर। तो Phase 1 की जो कट ऑफ एनालिसिस हमारे पास है उसमें अगर मैं देखूं तो जो आपकी ओवरऑल कट ऑफ थी that was 63.75 out of 200। और अगर Individual सेक्शन वाइज हम देखें तो जी ए 12, रीजनिंग 9 और इंग्लिश 4.5 और Quant भी 4.5। तो एक जो सेक्शन आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, तो यहाँ पे आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 30 मार्क्स के, और इसमें जो आपकी सेक्शनल कट ऑफ रही that was 4.5। तो इसका जिक्र हम यहाँ पे क्यों कर रहे हैं ये सेशन में आपको धीरे-धीरे आगे पता चलेगा। तो सबसे पहले जिक्र करेंगे फर्स्ट टेक अवे का, जो कि है आपकी टफनेस। ठीक है, तो क्या एग्जाम रियल में टफ था? अगर आप मुझसे जवाब चाहते हैं तो हाँ, हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन इस एग्जाम के अंदर इतने टफ थे कि घर आके भी हमसे सोल्व ना हुए हो, और मैं भी उसमें एक हो सकता हूँ। लेकिन क्या एग्जाम इतना टफ था कि उस एग्जाम से 4.5 मार्क्स लेना भी मुश्किल था? तो इसका जवाब आपको मिलेगा, तो मुश्किल नहीं था, कुछ चीज़ें डुएबल थी, बट वो चूज आपने किस तरीके से की, आपका जो स्ट्रेटेजी है वो किस तरीके से काम किया, ये भी डिपेंड करता था। तो कौन से ऐसे क्वेश्चंस थे, कुछ क्वेश्चंस जिस पैटर्न के थे, जैसे क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम में, वो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले अगर देखें तो एक क्वेश्चन आपका नॉर्मल जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में x और y के रूट पे बेस्ड था, यानी आपको यहाँ पे x के रूट निकालने थे, यहाँ y के रूट निकालने थे। अगर यहाँ पे देखूं तो x के दो रूट हमें माइनस थ्री माइनस फोर मिले, और यहाँ पे देखूं तो y के दो रूट हमें माइनस थ्री और माइनस फाइव मिले, और इन दोनों में इस तरीके से रिलेशन बनाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आंसर जो था वो no relation between x and y था। तो इस क्वेश्चन को करने में 15 से 30 सेकंड से ज़्यादा नहीं लगे होंगे, और एक इजी क्वेश्चन था जो कि आपके स्कोर में जरूर इजाफा करता। दूसरा जो है, आपको इस टाइप के क्वेश्चन भी जरूर मिले होंगे एग्जाम के अंदर कि ए एक्स स्क्वायर तीन इक्वेशन है हमारे पास, जो थर्ड इक्वेशन है वो फर्स्ट टू इक्वेशन के सम के इक्वल है, और यहाँ से आपको ए बी सी की वैल्यूज निकालनी है। उसके ऊपर फिर कुछ क्वेश्चन फॉर्म करके दिए गए हैं, जैसे एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हमने यहाँ लिया है, what is the value of B plus C. तो यहाँ से बी और सी की वैल्यू निकालना मुश्किल नहीं है, सिर्फ आपको कंपेयर करना था कि ए प्लस ए अगर इज इक्वल टू 2 है तो ए की वैल्यू 1 होगी, जैसे similarly b plus three is equal to seven है तो बी की वैल्यू 4 होगी, और 4 plus c is equal to root forty nine minus thirteen root thirty six है तो सी की वैल्यू 2 होगी। उसके बाद जो भी क्वेश्चन होगा आगे वो डिपेंड कर रहा था ए बी और सी की वैल्यूज पे, तो उसे निकालना बहुत कठिन नहीं था। ठीक है, इसके बाद अगर बात करूं तो जैसे कि यहाँ पे एक सीरीज का क्वेश्चन है, अब सीरीज का क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट स्टाइल से पूछा गया, डिफरेंट अप्रोच के साथ पूछा गया, बट क्वेश्चन के अंदर उतनी चीजें नहीं थी मुश्किल, आप इसको सोल्व कर सकते थे, ये डूएबल की कैटेगरी में आ रहा था। मैं फिर से दोहरा रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि एग्जाम टफ था, आपका पेपर टफ था, अगर टफ ना होता तो 63.75 कट ऑफ कैसे जाती, लेकिन कई बार हमारी स्ट्रेटेजी में या हमारे सोचने के तरीके में कुछ गड़बड़ रही होगी, जहां से हम कुछ क्वेश्चंस को सेलेक्ट नहीं कर पाए और ये एग्जाम हमारा क्लियर नहीं हुआ। ठीक है, तो जैसे इस क्वेश्चन के अंदर आप यहाँ पे देखोगे तो कुछ वैल्यूज है, 100 है, 95 है, 105 है, 88 है, 114 है। तो आपको यहाँ से यहाँ पे सिर्फ डबल जो डिफरेंस की अप्रोच लग रही थी कि ये माइनस फाइव है, ये प्लस टेन हो रहा है, यहाँ पे देखो माइनस सेवनटीन हो रहा है, यहाँ पे देखूँ तो प्लस ट्वेंटी सिक्स हो रहा है। फिर अगर आप डबल डिफरेंस लोगे तो ये 5, ये 7 और यहाँ पे 9, तो यहाँ पे 11 का डिफरेंस होगा तो 37, प्लस माइनस हो रहा है तो यहाँ माइनस आएगा तो यहाँ 77 आ जाता। अब इस पे जो बेस्ड क्वेश्चन है उनको फिर बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं था अगर आपको एक लॉजिक पता चल जाता तो, ठीक है। बट ये क्वेश्चंस तक हो सकता है कि आप ना पहुंच पाए हो, ठीक है, या आपने दूसरे क्वेश्चंस में इतना टाइम वेस्ट कर दिया और यहाँ तक नहीं आ पाए, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। एग्जाम रियली टफ था, बट कुछ सेलेक्टिव क्वेश्चंस थे जिनको आप बना सकते थे, बट आप वहाँ तक पहुँच पाए कि नहीं पहुँच पाए ये आप जानते हैं, ठीक है। तो पहली टेक अवे यही है, टफनेस वाली हमारी, ठीक है। तो हमें कुछ ढूंढना पड़ता है, कोई चीजें अगर एग्जाम टफ है तो उन क्वेश्चंस को सेलेक्ट करना पड़ेगा जो डुएबल होते हैं। दूसरा, इनफ प्रैक्टिस। तो क्या एग्जाम के अंदर जब आप गए थे, क्या आप उतनी ज्यादा प्रैक्टिस करके गए थे कि जब एग्जाम में उस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए तो वो स्टैंडर्ड, वो पैटर्न के साथ आप पहले से यूज टू थे? तो मैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल ले रहा हूँ। जैसे अर्थमेटिक के अंदर कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे गए जिनमें ब्लैंक्स के ब्लैंक्स छोड़े गए थे। अर्थमेटिक के क्वेश्चंस में जो डाटा है वो ब्लैंक्स में फील करना था हमें, तब जाके आंसर तक पहुंचना था। कुछ क्वेश्चन ऐसे रहे जो स्टेटमेंट पे बेस्ड थे, तो क्या ये क्वेश्चन आपने पहले प्रैक्टिस किए थे? क्या इस पैटर्न के साथ आप रूबरू थे? अगर मैं कहूं कि क्या हमने हमारे कोर्सेज में कवर किए थे, तो ये मैं आपके साथ दो स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूं जो हमारे लाइव प्रैक्टिस सेशन के स्क्रीनशॉट हैं, जो कि Phase 1 से पहले हमने लिए थे। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि फिल इन द ब्लैंक्स वाला पैटर्न हमने यहाँ पे कवर किया था, स्टेटमेंट वाला जो पार्ट है वो भी हमने कवर किया था। तो आप इन सब चीज़ों की पहले से बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करके जाइएगा, तभी जाकर के आपको एग्जाम में इन चीज़ों का बेनिफिट मिलेगा। तो आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी यहाँ पे होनी चाहिए। तो दूसरी टेक अवे हमारे यहाँ पे यही है। Next, third, pattern repeats of SBI PO या IBPS PO। तो क्या आ, आपको क्या ध्यान रखना है कि आजकल जो एसबीआई पीओ और आईबीपीएस पीओ के एग्जाम्स हो रहे हैं तो उनका पैटर्न भी आपको ध्यान में रखना है। सिमिलर पैटर्न से चीजें RBI Grade B में भी पूछी जा रही हैं, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल लें, जैसे ये आपका जो सवाल है नंबर सीरीज का ही क्वेश्चन है। अगर आप देखोगे RBI के अंदर इससे पहले नंबर सीरीज पूछी जाती रही है, तो उसमें या तो आपसे पूछा जाएगा कि what will come in place of question mark, अगर आप देखेंगे Previous Year Question, या आपसे पूछा गया है कि what will be the wrong term in the given series which जो एक लॉजिकल सीक्वेंस को फॉलो कर रही है, ठीक है। बट इस बार थोड़ा सा डिफरेंट था, ठीक है। अप्रोच वही थी, लेकिन एग्जाम के टाइम पे एकदम से समझ में नहीं आता अंडर प्रेशर कि इन चीजों को कैसे हैंडल करें। चीजें सिंपल ही है, आपको बहुत अच्छे लेवल से तैयारी नहीं करनी है, बहुत डिफिकल्ट है ये वो, कंसेप्ट नॉर्मल भी पढ़ने हैं आपको, बेसिक भी पढ़ने हैं, उन्हीं चीजों को आगे यूज करना है, ठीक है। तो ये पैटर्न आपको पहले से पता होना चाहिए, ऑलरेडी कुछ चीजें न्यू इंट्रोड्यूस होती है, पूछने का तरीका, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक डाटा इंटरप्रिटेशन देखोगे आप, ठीक है, डीआई का क्वेश्चन है, और जैसे थोड़ा सा क्या है कि इसके अंदर भी बेसिक चीजों का यूज हो रहा है। बहुत सारा डाटा ऐसा है जो बहुत बेसिक नंबर, प्राइम नंबर पे बेस्ड है, कोई आपका स्क्वायर क्यूब इनके लॉजिक पे बेस्ड है, ठीक है। और डाटा बहुत लेंदी दिया गया है, ठीक है, और कैशलेट फॉर्म में दिया गया है जैसा इन एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है, तो ये पैटर्न भी ध्यान में रख के चलिएगा, ठीक है। इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है, चार बिल्डिंग है कहीं किसी लोकेलिटी में, फिर each building has certain number of floor, और फिर each floor has a certain number of flat, और फिर each flat has certain number of people. तो देख के ही घबरा जाते हैं कि टेबल बनाना स्टार्ट करूं तो कैसे स्टार्ट करूं, ठीक है। बट अगर पहले से देखी हुई चीजें होंगी तो फिर हो सकता है कि अगर पेपर सारे क्वेश्चन ही टफ है तो कुछ तो सेलेक्ट करना ही पड़ेगा ना, है ना। तो थर्ड टेक अवेज की पैटर्न जो है वो similar S B I P O, I B P S P O, ये जरूर आप देख करके जाएं। नेक्स्ट है कि mock test of varied difficulty level, ठीक है। यहाँ वेरिड डिफिकल्टी लेवल मैंने क्यों बोला, अगर मैं पिछले फाइव ईयर का आपको पूरा डाटा दूं, ठीक है, हो सकता है कि 21, 22 के अंदर पेपर आपका बहुत टफ था, कट ऑफ भी इसलिए कम गई, लेकिन अगर 2019 के अंदर देखें तो कट ऑफ ज़्यादा थी, और अगर कट ऑफ ज़्यादा थी तो दैट मीन्स पेपर इजी रहा होगा, ठीक है। तो आपको डिफिकल्टी लेवल यहाँ पे वेरिड आपको इजी भी करना है, ठीक है, आपको मीडियम लेवल भी करना है, आपको डिफिकल्ट भी करना है, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट सारे के सारे, ठीक है। मैं यहाँ पे वही जिक्र कर रहा था 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 कह लो ये 2022। तो 21, 22 पेपर वाज रियली टफ, ठीक है, हमें समझ में ही नहीं आया। और सेक्शनल कट ऑफ भी जा रही है 4.5, ओवरऑल कट ऑफ जा रही है 63.75, यहाँ से 66 पॉइंट समथिंग। बट अगर इसको कंपेयर करें 2019 के साथ तो ये 120 प्लस है Phase 1 की कट ऑफ, तो 120 प्लस गई है, लगभग इसका डबल ही है, तो दैट मीन्स पेपर इजी रहा होगा। लेकिन कई बार हम एक उस अगर वो अप्रोच लगा के नहीं जाएंगे तो फिर फंस जाएंगे, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट लेवल के जो मॉक टेस्ट है वो आपको अटेम्प्ट करने हैं, डिफिकल्ट भी, इजी भी और मॉडरेट भी, ठीक है। नेक्स्ट है एडेप्टेबिलिटी। इस पे थोड़ा सा मैं जोर दूंगा यहाँ पे। एडेप्टेबिलिटी का मतलब आपका क्या होगा यहाँ पे, एक रिजिड अप्रोच के साथ आपको नहीं जाना एग्जाम में कि मैं पर्टिकुलर इन्हीं टॉपिक को टच करूंगा, और यानी कि अगर आपका पेपर टफ आता है, ठीक है, बहुत मुश्किल है आपका पेपर, तो हमारी अप्रोच ये सही हो सकती है कि मुझे कुछ पर्टिकुलर टॉपिक जिन पे मेरी कमांड उतनी अच्छी नहीं है तो वो मुझे टच नहीं करने, ठीक है। बाकी टॉपिक्स जो मुझे, जिस पे मुझे लगता है कि मेरी कमांड ठीक है तो मैं उनके क्वेश्चन ट्राई करूं, ठीक है। तो लेकिन कई बार अगर पेपर इजी आ गया तो फिर आपकी मजबूरी हो जाएगी कि आप कुछ पर्टिकुलर डाटा को ही सेलेक्ट करके गए एग्जाम के अंदर कि इन्हीं टॉपिक को टच करना है, और वो उससे कट ऑफ क्लियर नहीं हो पा रही, ठीक है, ओवरऑल कट ऑफ में वो उतना आपका सहयोग नहीं कर पा रहा, तो वो आपके लिए मुश्किल हो जाता है। तो आपको वो उस एडेप्टेबिलिटी के साथ आपको देखना है कि एग्जाम के टाइम पे कि एग्जाम की नीड क्या है, ठीक है। अगर टफ है तो एक डिफरेंट अप्रोच रहेगी, इजी है तो आपकी डिफरेंट अप्रोच रहेगी, अगर पेपर इजी है तो आपको उन टॉपिक्स को भी टच करना आपकी मजबूरी बन जाएगी जो टॉपिक पे आपकी कमांड कम है, वो भी आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। कम कमांड होगी तो हो सकता है कि क्वेश्चन करने में थोड़ा टाइम लगे, बट आपको करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, कभी ईगो पे नहीं लेना है चीज़ों को, ठीक है, कि एक बहुत आसान क्वेश्चन है तो अड़ गए हम कि इसको करके ही छोड़ेंगे, और वहाँ पे घड़ी की सुई लगातार आपके समय को कम कर दे रही है, तो वो भी आपके लिए एक अच्छा सबक नहीं होगा, ठीक है। तो अपने आप को एग्जाम के अकॉर्डिंग, और ये तभी हो पाएगा जब आप पहले इन सब चीज़ों पे काम करके जाएंगे घर पे, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से 5 टेक अवेज थे आपके लिए जिन पे आपको जरूर काम करना चाहिए। चलिए, तो थैंक यू वेरी मच, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Good night, take care, bye bye, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।